दोस्तों, आज के grammar के इस वीडियो में मैं बात करूंगी can की। जी हाँ, इंग्लिश में हम जिस तरह से सी ए एन can का इस्तेमाल करते हैं, उसको हम हिंदी और उर्दू में किस तरह से ट्रांसलेट करेंगे या किस तरह से हम बोलेंगे। जुमलों को देखने से पहले मैं चाहूँगी कि एक बार आप इस बात को अच्छी तरह समझ लें कि जब हम can का इस्तेमाल करते हैं तो हम किस तरह के मतलब और मायने को एक्सप्लेन करने जा रहे होते हैं या कर रहे होते हैं। दोस्तों, याद रखिए कि जब भी हम इसका इस्तेमाल प्रेजेंट टेंस में कर रहे होते हैं, वहाँ पर हमारे जहन में एबिलिटी, कैपेसिटी या परमिशन जैसे मतलब होते हैं, यानी योग्यता, सलाहियत, क्षमता, आज्ञा, अनुमति या इजाजत। तो जब भी इस तरह के आप जुमले बोलने जा रहे हो, आप can का इस्तेमाल कर सकते हैं। याद रखिए कि can subject के फौरन बाद आता है, उसके बाद वर्ब आता है। Can में जो एक खास मतलब होता है वो होता है एबल टू, यानी मैं कर सकता हूं, मैं समर्थ हूं, मैं इस लायक हूं। सबसे पहला जो जुमला मैंने लिया है वो है आई। जैसा मैंने कहा सब्जेक्ट के फौरन बाद आएगा। आई सब्जेक्ट है, can लगा है, do it, यानी इसका अगर हम मतलब समझेंगे तो I am able to do it. Literal meaning मैं ये करने के लायक हूँ, योग्य हूँ। मैंने यहाँ पर लिखा है मैं ये कार्य कर सकता हूँ, हालांकि यहाँ पर नहीं लिखा है कि मैं I can do this work, मगर मैंने तर्जुमे में लिखा है। उर्दू में है मैं ये काम कर सकता हूँ या सकती हूँ, वैसा ही हिंदी में भी आएगा क्योंकि इसमें जेंडर नहीं है। आमतौर पर इस तरह के जुमले मुबहम होते हैं। उसके बाद है my brother can drive a car. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सब्जेक्ट है my brother, उसके बाद हमने लगाया है can, उसके बाद हमारा वर्ब है ड्राइव और उसके बाद है ऑब्जेक्ट अ कार। हिंदी में है मेरा भाई कार चला सकता है, यानी वो इस लायक है, उसके अंदर वो योग्यता है, वो सलाहियत है। मेरा भाई कार चला सकता है उर्दू में भी। The principal can grant your application. प्रधानाचार्य तुम्हारा प्रार्थना पत्र स्वीकार कर सकते हैं।
अब प्रधानाचार्य को आमतौर पर उर्दू में हम प्रिंसिपल ही बोलते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर मोअल्लिम आला लिख दिया है। अगर प्रिंसिपल भी आप लिख रहे हैं तो वो भी सही है। तुम्हारी दरख्वास्त कबूल कर सकते हैं या मंजूर कर सकते हैं, जो भी आपको ठीक लगे। अब यहाँ पर तस्कीर व तानीस के हवाले से हम एक बात आपके सामने रखना चाहेंगे कि प्रार्थना पत्र चूंकि नाउन मैस्कुलिन है, इसलिए यहाँ पर तुम्हारा इस्तेमाल हुआ है, और दरख्वास्त चूंकि नाउन फेमिनिन है, इसलिए यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है तुम्हारी, तो तुम्हारी दरख्वास्त कबूल कर सकते हैं। दोस्तों, ये छोटी-छोटी बातें हैं जो बोलने में या तर्जुमा करने में अगर गलती सरजद हो जाती है तो ख़राब लगता है। उसके बाद याद रखिए कि जब भी हम असमर्थता यानी जब हम कोई काम नहीं कर सकते हैं या मना कर रहे होते हैं, तब वहां पर can not का इस्तेमाल करते हैं, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में सी ए एन और अपॉस्ट्रोफी टी के साथ लिखते हैं, कांट। तो I can not help you, मैं तुम्हारी सहायता नहीं कर सकता। उर्दू में है मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता। उसके बाद है can you hear me, can you hear me, क्या तुम मेरे शब्दों को सुन सकते हो? और अगर आप बहुत लिटरल कर हियर मी, क्या तुम मेरे शब्दों को सुन सकते हो, क्या तुम मेरे अल्फाज सुन सकते हो, तो ये आप पर डिपेंड करता है। उसके बाद है you can solve the question, तुम प्रश्न को हल कर सकते हो, तुम सवाल को हल कर सकते हो। उसके बाद एक लंबा जुमला है, I am so old that I can not walk without a stick. मैं इतना बूढ़ा हूं, I am so old that, that का मतलब की है, मैं बहुत तफसील से ये आपको पिछले अपने वीडियोस में बताती रही हूं। छड़ी की सहायता के बिना नहीं चल सकता। मैं इतना बूढ़ा हूं कि छड़ी की मदद के बगैर चल नहीं सकता। ये एक लंबा जुमला है। अगला जुमला है Kabir can lend you some money if he likes. अब if he likes क्या है? यदि कबीर चाहे तो तुम्हें कुछ रुपए उधार दे सकता है। ठीक, यहाँ पर can का इस्तेमाल है। अगर कबीर चाहे तो तुम्हें कुछ रुपए उधार दे सकता है। सेम उर्दू में भी है।
उसके बाद है can you hear what the teacher is saying. Can you hear, अब यहाँ पर आ गया क्या तुम सुन सकते हो। Can you hear what the teacher is saying, हो कि अध्यापक क्या कह रहे हैं, क्या तुम सुन सकते हो कि उस्ताद क्या कह रहे हैं। उसके बाद है the shopkeeper discount on this thing. The shopkeeper can give you discount on this thing. दुकानदार इस वस्तु पर तुमको छूट यानी डिस्काउंट दे सकता है। दुकानदार इस चीज पर तुमको छूट दे सकता है। उसके बाद है you can sit here, तुम यहाँ बैठ सकते हो। तुम यहाँ बैठ सकते हो। जैसा मैंने कहा ये इजाजत भी आपको देने के लिए इस्तेमाल होता है, आज्ञा या अनुमति के लिए। उसके बाद है we can leave our office after five o'clock. हम पांच बजे, बजे के बाद कार्यालय से जा सकते हैं। अब उर्दू में क्या है, आपको स्ट्रक्चर तो तब्दील नहीं करना है, सिर्फ लफ्जियात आपने बदल दी है। हम पांच बजे के बाद दफ्तर से जा सकते हैं। उसके बाद है you can borrow two books on your library card. Library card क्या है, पुस्तकालय कार्ड हिंदी में, उर्दू में वो लाइब्रेरी कार्ड ही रहेगा। तुम अपने लाइब्रेरी कार्ड पर दो पुस्तकें ले सकते हो। उर्दू में है तुम अपने लाइब्रेरी कार्ड पर दो किताबें ले सकते हो। उसके बाद है चौदह नंबर का sentence, we can not park our cars here. हम अपनी कारों को इस स्थान पर नहीं खड़ा कर सकते। हम अपनी कारों को इस जगह पर खड़ा नहीं कर सकते। तो देखिए यहाँ पर एक छोटी सी मैंने तब्दीली की है। यहाँ पर मैंने लिखा है नहीं खड़ा कर सकते और यहाँ पर लिखा है खड़ा नहीं कर सकते। तो ये दोनों ही एक्सेप्टेड हैं और चाहे आप निगेशन को वर्ब के बाद लगाएं या पहले लगाएं। फिर है you can not smoke in cinema halls. तुम सिनेमा घरों में धूम्रपान नहीं कर सकते। धूम्रपान क्या है, स्मोक। तुम सिनेमा घरों में सिगरेट नोशी नहीं कर सकते। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए हमारी ये पेशकश थी। वीडियो आपको कैसा लगा, आपके comments का हमें comments बॉक्स में इंतजार रहेगा। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब।